अपना विश्वसनीय न्यूज़ चैनल Rashtriya Navachar.
देवास में जिस तेंदुए के साथ सेल्फी ले रहे थे, सवारी कर रहे थे, उस तेंदुए की हालत नाजुक, इन्फेक्शन से पीड़ित होने का अंदेशा। इंदौर जू में चल रहा इलाज। तेंदुए को आंखों से भी कम दिखाई दे रहा है, उसे पैरों पर खड़ा रहने में भी काफी दिक्कतें हो रही हैं। देवास जिले के इकलेरा माताजी गांव के पास जंगल में मिले बीमार तेंदुए को इलाज के लिए इंदौर के कमला नेहरू प्राणी संग्रहालय लाया गया। यहां डॉक्टर ने उसकी हालत नाजुक बताई है। डॉक्टरों के मुताबिक तेंदुए को दिमागी बीमारी हो सकती है, क्योंकि वह अपना मूल स्वभाव पूरी तरह भूल चुका है। साथ ही उसे आंखों से भी कम दिखाई दे रहा है। उसे पैरों पर खड़ा रहने में भी काफी दिक्कतें हो रही है। गुरुवार को जबलपुर के वेटरनरी डॉक्टरों का दल भी इंदौर पहुंचा, जिन्होंने खून के नमूने लिए हैं। गुरुवार को चिड़ियाघर प्रभारी डॉक्टर उत्तम यादव ने चेकअप करने के बाद इंजेक्शन और ग्लूकोज की बोतल चढ़ाई है। डॉक्टर यादव ने बताया कि इन्फेक्शन होने की वजह से उसका मूवमेंट यानी हलचल कम हुई है। प्राथमिक तौर पर रैबीज व कैनाइन डिस्टेम्पर नामक वायरस से पीड़ित जानवर का शिकार कर तेंदुए ने खाया होगा। उस वायरस के तेंदुए के शरीर को इन्फेक्ट करने की आशंका है। इन्फेक्शन का असर दिमाग पर हुआ है। इससे तेंदुआ घुर्राना व हमला करने जैसी हरकत भी नहीं कर रहा है। वह काफी सुस्त हो गया है। वायरस की वजह से आंखों की रोशनी भी कम हो चुकी है, क्योंकि पिंजरे में भी वह कई बार टकरा चुका है। दिमाग का संपर्क भी शरीर से कम हो गया है। डॉक्टर उसकी प्रत्येक गतिविधि पर सतत नजर रखेंगे। जरूरत पड़ने पर इलाज में बदलाव किया जाएगा। गुरुवार को जबलपुर के दो डॉक्टरों की टीम भी चिड़ियाघर पहुंची, जिन्होंने तेंदुए के शरीर से खून के नमूने लिए। इन्हें जांच के लिए प्रयोगशाला भेजा गया है। इसके अलावा शुक्रवार को कुछ और सैंपल लिए जाएंगे। उसके आधार पर तेंदुए की बीमारी का पता लग सकता है। फिलहाल दिन भर में तीन मर्तबा इंजेक्शन और ग्लूकोज तेंदुए को चढ़ाया जा रहा है। उल्लेखनीय होगा कि मंगलवार को इकलेरा माताजी के जंगल में झाड़ियों में तेंदुआ नजर आया। पहले उसे देखकर ग्रामीण घबराए, मगर उसने कोई हरकत नहीं की, ग्रामीणों पर हमला भी नहीं किया। यह देखकर लोग उसके पास गए और हाथ फेरने लगे। इसके बाद भी तेंदुए ने कुछ नहीं किया। तब ग्रामीणों की हिम्मत बढ़ गई और उसकी पीठ पर सवारी करने लगे। ग्रामीण सेल्फी भी लेते दिखे।